जय हिंद दोस्तों, property coverage पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अब तक हमने काफ़ी वीडियोस बनाए प्रॉपर्टी के ऊपर, प्रॉपर्टी कहाँ लेनी चाहिए, कैसे लेनी चाहिए, किस तरह से लेनी चाहिए, बजट कैसे फिट करना चाहिए, लोन कहाँ पर होता है, डॉक्यूमेंट्स कैसे चेक करनी, ये सारे एक्सेट्रा एक्सेट्रा काफ़ी सारे हमने वीडियोस बनाए। अब मैं आपको मुद्दे की बात बताने वाला हूं दोस्तों। अगर ये चीज़ करते हुए अगर आप कहीं पर चूक गए तो वो एक छोटी सी भूल आपको बहुत महंगी पड़ सकती है, और वो है registration के वक्त होने वाली गलतियां। जी हाँ दोस्तों, ऐसी काफ़ी सारी गलतियां हम कर देते हैं registration के वक्त जो फ्यूचर में हमें भारी पड़ सकती है, जिस वजह से हमें भारी नुकसान हो सकता है और परेशानी भी हो सकती है। तो ऐसी मैं तीन से चार चीज़ें आपको बताऊंगा जब भी आप नई प्रॉपर्टी खरीदोगे कहीं से भी किसी भी लोकेशन पर, तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है। अब क्या-क्या ध्यान रखना है वो मैं आपको बताता हूँ। हम में से काफ़ी वक्त लोग जब registration के लिए जाते हैं तो वो registration की जो कॉपी होता है वो पढ़ते नहीं है, डायरेक्ट जाके registration कर लेते हैं। जो भी उनको इंस्ट्रक्शंस दी जाती है, जो registration करने के लिए बंदा आता है एडवोकेट की तरफ से या फिर बिल्डर की तरफ से या फिर जहाँ से भी हमने फ्लैट लिया उनकी तरफ से, तो हम जाके registration कर लेते हैं। पर क्या हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होती है प्रॉपर्टी लेने के वक्त? तो हमारी जिम्मेदारी होती है। तो जिम्मेदारी क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। देखो, गलतियां किसी से भी हो सकती है, चाहे एडवोकेट का बंदा हो, सॉलिसिटर का बंदा हो या फिर बिल्डर का बंदा हो जिसने वो ड्राफ्टिंग किया, तो गलतियां उनसे हो सकती है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है। तो उसके चलते जो फ्यूचर में प्रॉब्लम्स होंगे वो अवॉइड करने के लिए मैं आपको बताता हूँ। तो आप अगर registration के लिए जाओगे तो registration करने से पहले आपको वो कॉपी हाथ में लेके चेक करनी है। आपको चेक क्या करना है, तो सबसे पहले आपको आपका नाम चेक करना है। नाम कैसे चेक करना है वो मैं आपको बताता हूं। आपका जो पैन कार्ड पे नाम होगा और जो आधार कार्ड पे नाम होगा, विदाउट एनी स्पेलिंग मिस्टेक आपको कंफर्म करके वो चेक करना है कि वही सेम स्पेलिंग आपके एग्रीमेंट में ड्राफ्ट हुई है क्या। इसके बाद क्या करना है, तो आपका पैन कार्ड नंबर जो एग्रीमेंट में मेंशन किया होता है वो पैन कार्ड नंबर एक एक वर्ड और लेटर्स आपको वेरीफाई करना है कि पैन कार्ड नंबर सही मेंशन हुआ है क्या। उसके बाद क्या करना है, तो जो आपका आधार कार्ड होगा, आधार कार्ड का जो नंबर आता है वो भी आपको चेक करना है कि आधार कार्ड का नंबर अगर मेंशन किया है तो वो प्रॉपर है क्या। ये चीज़ें आपको कंपलसरी चेक करनी है। इसके बाद क्या करना है, तो आपने जो प्रॉपर्टी परचेस की है क्या उसका फ्लैट नंबर करेक्ट है। जो भी फ्लैट नंबर आपने चूज किया होगा उसका नंबर करेक्ट होना जरूरी है। और उस एग्रीमेंट में लास्ट में एक पेज अटैच किया जाता है जिसके ऊपर उसका फ्लैट का जो है मार्किंग दिया जाता है, एक डिमार्केशन बना के दिया जाता है और उसके ऊपर लाइंस की जाती है कि ये वाला फ्लैट है। तो आपको समझना है पहले कि आपको जो प्लान में दिखाया गया है या फिर जो एक्चुअल फ्लैट था वही फ्लैट आपको उसमें स्केच करके डिमार्केशन बना के या फिर उसका डिजाइन करके जो भी उसके ऊपर मेंशन करके उसमें अटैच्ड हुआ है क्या। इसमें क्या होगा, फ्लैट नंबर अगर गलत होगा, गलत फ्लैट की registration होगी तो भी आपके लिए हेडेक होगा, पैन कार्ड नंबर गलत होगा, नाम में अगर स्पेलिंग मिस्टेक होगी तो भी गलत होगा, और ये सारे केसेस में आपको फ्यूचर में लोन मिलने से प्रॉब्लम होगी, लोन इजीली आपको मिलेगा नहीं। अब ऐसा है दोस्तों कि ये वीडियो देखने के बाद काफ़ी लोग अपने पुराने डॉक्यूमेंट्स निकालेंगे और चेक करने की कोशिश करेंगे कि क्या हमारे साथ ऐसा कोई वाकया हुआ है क्या। इसमें से काफ़ी हद तक लोगों के साथ ऐसे चीज़ें नहीं होते, बिकॉज जो भी एडवोकेट होते हैं, सॉलिसिटर्स होते हैं या फिर जो बिल्डर की तरफ से लोग होते हैं, वो ध्यान से काम करते हैं बिकॉज उनको इन सारी चीज़ों की वैल्यूज़ पता है। लेकिन अगर आप डॉक्यूमेंट्स चेक कर रहे हो और आपको ऐसे कोई गलती मिली है तो आपको क्या करना है, तो सबसे पहले घबराना मत, कोई टेंशन मत लेना। हर चीज़ की एक दवा होती है, हर चीज़ की एक रेमेडी होती है, हर चीज़ का एक सॉल्यूशन होता है। अगर आपके एग्रीमेंट में आपका फ्लैट नंबर गलत है, आपका पैन कार्ड नंबर गलत है, आपका नाम गलत है या फिर कोई भी छोटी मोटी मिस्टेक हुई है उसमें, तो उसको सॉर्ट आउट कैसे करना है, तो ये सॉर्ट आउट करने के लिए एक ऑप्शन होता है गवर्नमेंट के पास और उसको बोलते हैं रेक्टिफिकेशन डीड। अब ये रेक्टिफिकेशन कब हो सकती है और किस केस में हो सकती है वो भी मैं आपको बताता हूँ। जिसने रजिस्ट्रेशन करवा के लिया है और जिसने रजिस्ट्रेशन करवा के दिया है, ये दोनों लोग भी अगर अभी अवेलेबल है तो वो दोनों भी लोग रजिस्ट्रार ऑफिस में जाके एक रेक्टिफिकेशन डीड एडवोकेट के थ्रू बनवा सकते हैं, जिसमें वो मेंशन कर सकते हैं कि ये पहले का ये एग्रीमेंट का नंबर था, उसमें ये मिस्टेक हुई है, ये नम, ये मिस्टेक जो भी एड्रेस होगा या फिर नंबर होगा उसके जगह पे ये करेक्ट नंबर है। अगर वो आप डॉक्यूमेंट्स बनवा लेते हैं तो आपके लिए ये चीज़ें थोड़ी फ्यूचर में ईजी होगी, बिकॉज जहाँ पे भी इससे रिलेटेड मिस्टेक से रिलेटेड आपके पास क्वेरी रेज होगी लोन करने के टाइम पे, तब आप वो रेक्टिफिकेशन डीड का एग्रीमेंट दिखा सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आज की जो इन्फॉर्मेशन होगी आपको पसंद आई होगी। अगर डेफिनेटली ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी तो कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिखना, वीडियो को लाइक करना। आप मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, Instagram पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं। आज का वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेने हैं। जल्दी मिलेंगे ऐसे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।